टोयटा कमपनी की गाड़ियों को जो लोग ओवर प्राइस बताया करते थे उनके मुँमें तमाचा मारा है टोयटा इनोवा हाइक्रोस ने और अब ये MPV 25 नमबर को भारत में भी अन्विल होने की पूरी तयारी में है जी हाँ टोयटा इनोवा हाइक्रोस को अन्विल कर दिया गया है इंडोनेशिया में और ये गाड़ी अपने सेग्मेंट में किंग होने वाली है अब वैसे टोयटा इनोवा क्रिस्टा पहले ही अपने सेग्मेंट में किंग है एक MPV होने के नाते और लगबग 28 लाग रुपे प्राइज होने के बावजूद इस गाड़ी का मुकाबला दूर दूर तक कोई दूसरी गाड़ी नहीं कर पाती है मार्किट में हाल फिलाल बात करते है इनोवा हाइक्रोस के बारे में जिसे 25 नवंबर को भारत में अन्विल किया जाने वाला है अगर इसके फ्रंट प्रुफाइल को देखे तो लगबग इनोवा क्रिस्टा वाला ही लुक से इसमें मिलने वाला है अलाकि फ्रंट साइड में बड़ा मस्कुलर बनाया गया है नो डाउट इनोवा हाइक्रोस फ्रंट प्रुफाल से बहुत ज्यादा मस्कुलर और बहुत ज्यादा एग्रेसिव लग रही है साइड प्रुफाइल से यह MPV इनोवा क्रिष्टा से भी लंबी है क्योंकि ये पेट्रोल हाइप्रिड इंजन ओप् जरूर तो इसकी length है 4755 mm, इसके width है 1850 mm, इसकी height है 1795 mm, और इसका ground clearance 185 mm का है. Rear profile भी इसका काफी जादा muscular बनाया गया है, जो इनोवा कृष्टा से पूरी तरह से अलग है. Rear profile में इसमें LED tail lamp, electronic tailgate, 18 inch के silver alloy wheels, integrated spoiler, high mount stop lamp जैसी चीज़े मिल जाती है इसके rear profile में. खास बात इस MPV के interior में हैं, जिसमें panoramic sunroof, dual tone, brown और black theme, 10 inch की floating touch screen infotainment system with android auto and apple car play की connectivity के साथ, dashboard पर silver trim, second row में captain seats और साथ ही second row के लिए भी दो 10 inch के infotainment system इसमें दिये गया है. बिल्कुल newly designed steering wheel, electronic parking brake, new instrument cluster और साथी बिल्कुल new central console के साथ बिल्कुल fresh interior मिलने वाला है Toyota Innova High Cross में अब आपको. यार अब इसमें इतना कुछ नया मिल रहा है तो engine भी बिल्कुल नया ही मिलेगा न? तो बिल्कुल Innova High Cross में 2 लीटर का petrol engine दिया जाएगा जो 172BH की power और 187NM torque generate करेगा. और साथ ही इसमें 2 लीटर का petrol hybrid engine भी मिलेगा जो 20NM torque की होगा. अब बाकी चीजे जब इसे unveil किया जाएगा तब के लिए छोड़ते हैं. वैसे Innova High Cross आपको कैसी लगी? कॉमेंट में जरूर बताना और वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हैं. इस वीडियो में तो बस इतना ही अपना बहुत सारा क्याल रखें. जैहिन!